नमस्कार, आप सभी का स्वागत है cg jobs news पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो के माध्यम से हम आपको छत्तीसगढ़ में भर्तियों के लिए जारी किए गए आज के कुछ नए नए विज्ञापनों की जानकारी देंगे। साथ ही साथ वीडियो में आपको बताएंगे एकलव्य आदर्श आवासीय विद्यालयों में विभिन्न जिलों में भर्तियों के लिए जो पूर्व में जारी किया गया था विज्ञापन, उसमें दस्तावेज सत्यापन के लिए विभिन्न शिक्षकीय और गैर शिक्षकीय पदों पर विभिन्न जिलों में भर्तियों के लिए बुलाया गया है, जिसकी जानकारी भी आगे इस वीडियो में देने वाले हैं। शुरुआत में सबसे पहले आपको जिला कौशल विकास प्राधिकरण जिला Balod छत्तीसगढ़ के अंतर्गत में जारी किए गए इस विज्ञापन की जानकारी सबसे पहले दे रहे हैं। जिला Balod छत्तीसगढ़ के अंतर्गत में कौशल विकास प्राधिकरण के लिए काउंसलर के रिक्त पदों पर भर्तियों के लिए विज्ञापन जारी किया गया है, जिसके लिए इच्छुक अभ्यर्थी जो इस पद के लिए अपनी योग्यताएं रखते हैं अपना आवेदन पत्र 5 अप्रैल 2021 शाम साढ़े पाँच बजे तक अपना आवेदन पत्र विभाग को भेज पाएंगे। कौशल विकास प्राधिकरण जिला Balod छत्तीसगढ़ के अंतर्गत में काउंसलर के रिक्त दो पदों पर भर्तियों के लिए विज्ञापन जारी हुआ है, जिसमें चयनित अभ्यर्थी को सात सौ पचास रुपये प्रति काउंसलिंग दिवस के हिसाब से अधिकतम बीस काउंसलिंग दिवस के लिए वेतनमान मानदेय का भुगतान किया जाएगा। इसके लिए शैक्षणिक योग्यता न्यूनतम किसी भी विषय या किसी भी संकाय में स्नातक की उपाधि यहाँ पर रखी गई है। एम ए मनोविज्ञान, समाजशास्त्र, master of social work, M B A उपाधि धारक अभ्यर्थियों को चयन में यहाँ पर प्राथमिकता दी जाएगी। काउंसलर के पदों पर चयन की प्रक्रिया किस प्रकार से होगी, आपको पूरा डिटेल्स इस विज्ञापन में प्राप्त हो जाएगा। साथ ही साथ में आवेदन पत्र का प्रारूप और चयन के संबंध में अन्य समस्त जानकारियाँ इस विज्ञापन से आपको प्राप्त हो जाएंगी। दोस्तों, आज की भर्ती के लिए अगला विज्ञापन मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी जी छत्तीसगढ़ के अंतर्गत में जारी किया गया है। यहाँ पर आईसीटी के अंतर्गत में विभिन्न पदों पर भर्तियां की जाएंगी, जिसके लिए इच्छुक अभ्यर्थियों से निर्धारित प्रपत्र में 26 मार्च 2021 प्रातः साढ़े दस बजे से लेकर के 12 बजे तक आवेदन पत्र के साथ में स्वयं उपस्थित होने के लिए यहाँ पर निर्देश जो है दिया गया है अभ्यर्थियों को। जारी किए गए इस विज्ञापन में काउंसलर आईसीटी के कुल दो पदों पर भर्तियां की जाएंगी, जिनमें चयनित अभ्यर्थियों को तेरह हजार रुपये की सैलरी प्रत्येक महीने दी जाएगी, जिसके लिए शैक्षणिक योग्यता यहाँ पर post graduate degree diploma in psychology या फिर सोशल वर्क या फिर सोशियोलॉजी या फिर एंथ्रोपोलॉजी या फिर ह्यूमन डेवलपमेंट में या फिर नर्सिंग डिप्लोमा यहाँ पर जो है मांगी गई है। अन्य शैक्षणिक योग्यताएं आप यहाँ पर डिटेल से देख पाएंगे। लैब टेक्नीशियन आईसीटीसी के अंतर्गत में दो पदों पर भर्तियां की जाएंगी, जिनमें चयनित अभ्यर्थियों को तेरह हज़ार रुपये की सैलरी प्रत्येक माह दी जाएगी। इसके लिए शैक्षणिक योग्यता graduate in medical laboratory technology या फिर बीएससी विथ मिनिमम एक वर्ष का एक्सपीरियंस यहाँ पर मांगा गया है, या फिर diploma in medical laboratory technology DMLT मांगा गया है। विस्तृत जानकारी आपको इस विज्ञापन से प्राप्त हो जाएगी। यहाँ पर आईसीटीसी काउंसलर और आईसीटीसी लैब टेक्नीशियन के पदों पर भर्तियों के लिए 26 मार्च 2021 को प्रातः साढ़े दस बजे से लेकर के दोपहर 12 बजे तक आवेदन पत्र यहाँ पर जमा किया जाएगा। उसके पश्चात यहाँ पर 27 मार्च 2021 को दोपहर 12 बजे से लेकर के भर्ती की प्रक्रिया जो है आगे बढ़ाई जाएगी, जिसमें कौशल परीक्षा, दावा आपत्ति, अन्य यहाँ पर निर्देश जो है दिए गए हैं, जिसका डिटेल से आप इस विज्ञापन में अध्ययन कर सकते हैं। दोस्तों, आज की भर्ती के लिए अगला विज्ञापन राजीव गांधी शिक्षा मिशन Bemetra छत्तीसगढ़ के अंतर्गत में जारी किया गया है। यहाँ पर विभिन्न पदों पर भर्तियों के लिए विज्ञापन जारी हुआ है, जिसमें संसाधन केंद्रों में बच्चों की शारीरिक बाधाओं को दूर करने के लिए थेरेपिस्ट के कुल तीन पदों पर भर्तियां की जाएंगी, जिसमें स्पीच और फिजियोथेरेपिस्ट की भर्ती की जाएगी।
वहीं पर प्रत्येक विकासखंड के लिए एक एक पद के हिसाब से कुल चार पदों पर हेल्पर, आया और अटेंडेंट की अस्थायी भर्ती की जाएगी, जिसके लिए यहाँ पर विज्ञापन जारी हुआ है, जिसमें इच्छुक अभ्यर्थी जो इन पदों के लिए अपनी योग्यताएं रखते हैं अपना आवेदन पत्र इकतीस मार्च 2021 तक कार्यालयीन समय में प्रातः साढ़े दस बजे से लेकर के शाम साढ़े पाँच बजे तक अपना आवेदन पत्र जिला परियोजना कार्यालय राजीव गांधी शिक्षा मिशन Bemetra छत्तीसगढ़ के पते पर पंजीकृत डाक स्पीड पोस्ट के माध्यम से अपना आवेदन पत्र भेज पाएंगे। यहाँ पर फिजियोथेरेपिस्ट के कुल दो पदों पर भर्तियां की जाएंगी, जिनमें चयनित अभ्यर्थियों को बीस हज़ार रुपये की सैलरी प्रत्येक माह दी जाएगी। वहीं पर स्पीच थेरेपिस्ट के भी एक पद पर भर्ती यहाँ पर की जा रही है, जिसमें चयनित अभ्यर्थी को बीस हज़ार रुपये की सैलरी प्रत्येक माह दी जाएगी। हेल्पर, आया और अटेंडेंट के कुल चार पदों पर भर्तियां की जाएंगी, जिनमें चयनित अभ्यर्थियों को छह हज़ार रुपये की सैलरी प्रत्येक माह यहाँ पर दी जाएगी। जारी किए गए इस विज्ञापन में आपको फिजियोथेरेपिस्ट, स्पीच थेरेपिस्ट, हेल्पर, आया और अटेंडेंट के कौन कौन से कार्य होंगे, कौन कौन से दायित्व होंगे, इसकी डिटेल से जानकारी मिल जाएगी। फिजियोथेरेपिस्ट के पद पर आवेदन करने के लिए शैक्षणिक योग्यता शासकीय मान्यता प्राप्त संस्थान से bachelor of physiotherapy degree course अभ्यर्थी के पास होना जरूरी है। साथ ही साथ छत्तीसगढ़ फिजियोथेरेपी डिग्री परिषद में जीवित पंजीयन होना जरूरी है और अभ्यर्थी को छत्तीसगढ़ राज्य का निवासी होना भी जरूरी है। स्पीच थेरेपिस्ट के पद पर आवेदन करने के लिए अभ्यर्थियों को मान्यता प्राप्त संस्थान से bachelor of BSLP degree course अभ्यर्थी के पास होना जरूरी है। साथ ही साथ भारतीय पुनर्वास परिषद आरसीआई में जीवित पंजीयन होना जरूरी है और छत्तीसगढ़ राज्य का मूल निवासी भी अभ्यर्थी को होना जरूरी है। हेल्पर आया अटेंडेंट के पद पर आवेदन करने के लिए अभ्यर्थी की न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता हाई स्कूल दसवीं उत्तीर्ण रखी गई है। साथ ही साथ स्थानीय बोली भाषा का ज्ञान अभ्यर्थी को होना जरूरी है। स्थानीय निवासियों को चयन में प्राथमिकता जो है यहाँ पर दी जाएगी। इन समस्त पदों पर आवेदन करने के लिए अभ्यर्थियों की न्यूनतम आयु सीमा अठारह वर्ष और अधिकतम आयु सीमा चालीस वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। आयु सीमा में छूट यहाँ पर नियमानुसार दी जाएगी। भर्ती के संबंध में आपको समस्त जानकारियों के साथ साथ में आवेदन पत्र का प्रारूप इस विज्ञापन से प्राप्त हो जाएगा, जिसे आप डिस्क्रिप्शन में जाकर के डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, आज की भर्ती के लिए अगली जानकारी जिला परियोजना समग्र शिक्षा अभियान के अंतर्गत में गरियाबंद छत्तीसगढ़ के अंतर्गत में जारी की गई है। यहाँ पर भी समावेशी शिक्षा के अंतर्गत में थेरेपिस्ट, फिजियोथेरेपिस्ट, स्पीच थेरेपिस्ट के विभिन्न पदों पर भर्तियों के लिए विज्ञापन जारी हुआ है। यहाँ पर हेल्पर आया अटेंडेंट के कुल चार पदों पर भर्तियां की जाएंगी, जिनमें चयनित अभ्यर्थियों को छः हज़ार रुपये की सैलरी दी जाएगी। स्पीच थेरेपिस्ट और फिजियोथेरेपिस्ट के कुल दो पदों पर भर्तियां की जाएंगी, जिनमें चयनित अभ्यर्थियों को बीस बीस हज़ार रुपये की सैलरी प्रत्येक माह यहाँ पर दी जाएगी। हेल्पर आया अटेंडेंट के पद पर यहाँ पर भी आवेदन करने के लिए शैक्षणिक योग्यता कम से कम हायर सेकेंडरी बारहवीं उत्तीर्ण रखी गई है और स्थानीय बोली का ज्ञान और स्थानीय निवासियों को चयन में यहाँ पर प्राथमिकता दी जाएगी। वहीं पर थेरेपिस्ट के पदों पर आवेदन करने के लिए, जिसमें फिजियोथेरेपिस्ट के लिए शासकीय मान्यता प्राप्त संस्थान से bachelor of physiotherapy degree course होना जरूरी है। साथ ही साथ फिजियोथेरेपी परिषद में जीवित पंजीयन होना जरूरी है। स्पीच थेरेपिस्ट के लिए शासकीय मान्यता प्राप्त संस्थान से B A S L P degree course होना जरूरी है और आर सी आई में जीवित पंजीयन होना जरूरी है। यहाँ पर भी भर्ती के संबंध में आपको नियम, शर्तें और अन्य समस्त जानकारियों के साथ साथ में आवेदन पत्र का प्रारूप डिस्क्रिप्शन में प्राप्त हो जाएगा, जहाँ से आप जाकर के इस विज्ञापन को डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर आवेदन भेजने के लिए अभ्यर्थी जिला परियोजना कार्यालय समग्र शिक्षा के कक्ष क्रमांक तिरसठ पे संयुक्त जिला कार्यालय परिसर जिला गरियाबंद के पते पर अपना आवेदन पत्र पंजीकृत डाक स्पीड पोस्ट के माध्यम से विभाग को भेज पाएंगे। समग्र शिक्षा अभियान जिला गरियाबंद छत्तीसगढ़ में आवेदन पत्र भेजने की अंतिम तिथि 10 अप्रैल 2021 रखी गई है। 10 अप्रैल 2021 तक अभ्यर्थी यहाँ पर अपना आवेदन पत्र जो है भेज पाएंगे। आइए दोस्तों अब देखते हैं एकलव्य आदर्श आवासीय विद्यालयों में विभिन्न शिक्षकीय और गैर शिक्षकीय पदों पर भर्तियों के लिए दस्तावेज सत्यापन के लिए यहाँ पर आज के लिए प्राप्त जानकारी जिला जशपुर और जिला जांजगीर चांपा छत्तीसगढ़ से संबंधित है। यहाँ पर जिला जशपुर के अंतर्गत में विभिन्न शिक्षकीय पदों पर भर्तियों के लिए दस्तावेज सत्यापन किया जाएगा, जिसके लिए जिसके लिए विभिन्न तिथियों में यहाँ पर अभ्यर्थियों को आमंत्रित किया गया है। यहाँ पर प्रतिनियुक्ति और फ्रेश अभ्यर्थियों को दस्तावेज सत्यापन की प्रक्रिया उनसे की जाएगी, जिसके लिए यहाँ पर टीजीटी हिंदी विषय के लिए 25 मार्च 2021 को प्रातः साढ़े दस बजे से, टीजीटी अंग्रेजी विषय के लिए 25 मार्च 2021 को दोपहर साढ़े बारह बजे से, टीजीटी गणित के लिए 26 मार्च 2021 को प्रातः साढ़े दस बजे से, टीजीटी विज्ञान विषय के लिए 26 मार्च 2021 को दोपहर साढ़े बारह बजे से और टीजीटी सामाजिक विज्ञान विषय के लिए 26 मार्च को ही दोपहर ढाई बजे से अभ्यर्थियों को दस्तावेज सत्यापन यहाँ पर किया जाएगा। अभ्यर्थी मंत्रणा सभा कक्ष के प्रथम तल कलेक्ट्रेट भवन जशपुर, जिला जशपुर, छत्तीसगढ़ में उपस्थित हो सकते हैं। यहाँ पर अच्छी बात यह है कि जिन अभ्यर्थियों को यहाँ पर दस्तावेज सत्यापन के लिए आमंत्रित किया गया है उनका नाम यहाँ पर पीडीएफ में दे दिया गया है, जिसमें अभ्यर्थी अपना नाम देख करके संबंधित तिथि में यहाँ पर दस्तावेज सत्यापन की प्रक्रिया में शामिल हो सकते हैं। इसका पीडीएफ का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से आप इसे जाकर के डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों एकलव्य आदर्श आवासीय विद्यालयों में भर्तियों के संबंध में गैर शिक्षकीय पदों पर भर्तियों के लिए दस्तावेज सत्यापन की प्रक्रिया के संबंध में अगली जानकारी जिला जांजगीर चांपा छत्तीसगढ़ से हमें प्राप्त हुई है। यहाँ पर जिला जांजगीर चांपा छत्तीसगढ़ के अंतर्गत में संयुक्त एकलव्य आदर्श आवासीय विद्यालय पलाड़ी खुर्द विकासखंड शक्ति में विभिन्न शिक्षकीय और गैर शिक्षकीय पदों पर प्रतिनियुक्ति के मूल दस्तावेजों के लिए अभ्यर्थियों को 25 मार्च 2021 को बुलाया गया है, जिसके लिए यहाँ पर सूची जो है वेबसाइट पर अपलोड की गई है। जिन अभ्यर्थियों को दस्तावेज सत्यापन के लिए यहाँ पर आमंत्रित किया गया है वे अभ्यर्थी 25 मार्च 2021 को प्रातः 11 बजे से कलेक्ट्रेट सभा कक्ष में अभ्यर्थी उपस्थित हो सकेंगे। यहाँ पर भी अभ्यर्थियों की सुविधा के लिए वेबसाइट में अभ्यर्थियों की सूची दे दी गई है, जहाँ पर अभ्यर्थी अपना नाम देख करके संबंधित तिथि में सत्यापन की प्रक्रिया में उपस्थित हो सकते हैं। आपको विस्तृत जानकारी के लिए इसके पीडीएफ डाउनलोड करने का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों आपको इस वीडियो के माध्यम से बताए गए समस्त भर्तियों की जानकारियों के लिए और एकलव्य आदर्श आवासीय विद्यालयों से संबंधित जानकारियों के लिए इनके पीडीएफ डाउनलोड करने का लिंक डिस्क्रिप्शन में प्राप्त हो जाएगा, जहाँ से आप जाकर के बारी बारी से इन सभी को डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अन्य रोजगार समाचार और ढेर सारी जानकारियों के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद।